Hello everyone, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो रजनी हमारा चैप्टर है chapter number seven class eleventh Aroh bhag 1 से, जो कि लिखा है मन्नू भंडारी ने। तो आज हम इसके वन मार्क्स के क्वेश्चन आंसर को कवर करेंगे और ये क्वेश्चन आंसर्स एमसीक्यूज़ में भी आपसे पूछे जा सकते हैं। एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। तो स्टूडेंट, अगर आप इस चैप्टर से रिलेटेड बाकी वीडियोस देखना चाहते हैं तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप वहां जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है कि रजनी पाठ की लेखिका कौन है? तो उत्तर होगा कि रजनी पाठ की जो लेखिका हैं वो मन्नू भंडारी हैं। मन्नू भंडारी ने इस पटकथा को लिखा है। तो प्रश्न नंबर सेकंड है कि अब ये रजनी कोई और मुसीबत खड़ी ना करे, ये कथन किसका है? तो उत्तर होगा कि ये कथन लीला का है। और लीला कौन है? लीला है अमित की माँ। अब जब रजनी को ये पता चलता है कि अमित ने पेपर अच्छा किया और इसके बावजूद उसको नंबर कम दिए गए, तो वो उसकी शिकायत करने की बात करती है और इसी बात को लेकर लीला डर जाती है कि कहीं रजनी अब कोई नई मुसीबत ना खड़ी कर दे। यानी कि अगर वो इस बात को लेकर अगर प्रधानाचार्य तक जाएगी तो प्रधानाचार्य जो हैं अमित के अध्यापक को डांटेंगे और इन फ्यूचर वो जो अध्यापक है वो अमित को और ज़्यादा परेशान करेंगे। तो इसी वजह से लीला जो है ये बात को कहती है कि रजनी अब किसी और मुसीबत को खड़ा ना कर दे। तो नेक्स्ट प्रश्न है कि अमित गणित में कम अंक के लिए किसे दोषी मानता है? तो उत्तर होगा कि अमित अपने माता-पिता को दोषी मानता है कि गणित में उसके कम अंक आए। असल में गणित के अध्यापक ने अमित को कहा था कि वो उससे ट्यूशन लगवाए और जो बच्चे उनसे ट्यूशन लगवाते हैं उन्हीं बच्चों के मार्क्स अच्छे आते हैं, बाकी बच्चों के मार्क्स अच्छे नहीं आते, उनके मार्क्स जानबूझकर काट दिए जाते हैं। अमित के माता-पिता उसे कहते हैं कि वो तो एक होशियार छात्र है और उनकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी नहीं है, तो इसी वजह से वो ट्यूशन नहीं लगवा पाएंगे। तो अध्यापक जो है अमित के गणित में कम अंक दे देता है और इसी वजह से अमित जो है गणित में कम नंबर आने के लिए अपने माता-पिता को ही दोषी मानता है कि उन्होंने उसकी ट्यूशन नहीं लगवाई। तो नेक्स्ट प्रश्न है कि गणित में कम अंक के लिए माता-पिता को दोषी मानना क्या उचित है? तो उत्तर होगा कि बिल्कुल नहीं, क्योंकि गणित में कम अंक आए तो अमित ने माता-पिता को दोषी माना कि अगर वो उसकी ट्यूशन लगवा देते तो उसके गणित में कम नंबर नहीं आते, उसके टीचर उसको अच्छे मार्क्स दे देते। लेकिन ये बात बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि टीचर ने चीटिंग के साथ उसके नंबर को कम किया था। अमित ने तो पेपर बहुत अच्छा किया था और अमित होशियार भी बहुत था, तो उसको इसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए थी और अपने टीचर को एक्सपोज करना चाहिए था समाज में।
लेकिन उल्टा उसने अपने माता पिता को ही दोषी मान लिया कि उसने उसके अध्यापक की नाजायज़ मांग को क्यों नहीं माना। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि कुछ नहीं कर सकते हैं आप तो मेहरबानी करके कुर्सी छोड़ दीजिए, रजनी का ये कथन कहाँ तक उचित है? तो उत्तर होगा कि यह कथन पूर्णतः सत्य और उचित है, क्योंकि प्रधानाचार्य का जो पद है वो जिम्मेदारी का पद है। अब जब रजनी अध्यापक की शिकायत लेके स्कूल के प्रिंसिपल के पास जाती हैं तो स्कूल के प्रिंसिपल कह देते हैं कि इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो इसमें कुछ नहीं कर सकता। अब इसी वजह से रजनी उनको ये कहती है कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते हो तो मेहरबानी करके ये कुर्सी छोड़ दो, क्योंकि आप स्कूल के प्रधानाचार्य हो और प्रधानाचार्य को पूरा हक बनता है कि उनके स्कूल में अगर बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी होती है, कोई अध्यापक बच्चों के साथ गलत करता है, तो वो उसके बारे में खोज खबर ले और दोषियों को दंड दे। तो इसी वजह से रजनी ये सेंटेंस उनको बोलती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्यूशन के नाम पर क्या हो रहा है? तो उत्तर होगा कि जो बच्चे ट्यूशन नहीं पढ़ते उन्हें कम अंक दे दिए जाते हैं। तो ट्यूशन के नाम पर लगातार बच्चों का शोषण किया जा रहा है और माँ बाप के ऊपर ट्यूशन के खर्चे का अतिरिक्त बोझ भी डाला जा रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि कॉपियाँ ना दिखाने का नियम कहाँ तक उचित है? तो उत्तर होगा कि ये नियम सर्वथा अन्यायपूर्ण है। इस नियम के नाम पर अंकों की गड़बड़ी को ढका जाता है। अब जब अगर कोई बच्चा अपना पेपर करता है और पेपर में बच्चे को लगता है कि उसने बहुत अच्छा किया और उसे ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिलने चाहिए, लेकिन जब उसे नंबर कम मिलते हैं और वो ये मांग करता है कि उसे उसका पेपर चेक करने दिया जाए, तो उसका पेपर उसको नहीं दिखाया जाता। तो ये जो नियम है ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि इसी नियम के अंतर्गत जो है बच्चों के नंबर कम या ज़्यादा कर दिए जाते हैं। जिसको ज़्यादा नंबर देने हैं उसको ज़्यादा नंबर दिए जाते हैं, जिसके नंबर कट जाते हैं तो उनको किसी भी तरीके से उन, अन्याय उनके साथ हो जाता है। तो ये नियम ही बिल्कुल ठीक नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गलती सहने वाला गुनहगार कैसे होता है? तो उत्तर होगा क्योंकि इससे अन्याय करने वाले को साहस मिलता है। अब गलती करने वाला इसलिए गुनहगार होता है स्टूडेंट्स कि अगर वो गलती सहन करता चला जाएगा, अन्याय के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएगा, तो जो भी इंसान सामने वाले पे अन्याय कर रहा है उसका हौसला बढ़ता है और उसे लगता है कि ये तो कुछ भी आवाज़ नहीं उठाता है, कोई इसके खिलाफ बोलता नहीं है, तो आज मैं अगर इसके साथ थोड़ा अन्याय कर रहा हूँ तो कल को मैं इसके साथ ज़्यादा भी कर सकता हूँ। तो इसी वजह से गलती सहन करने वाला जो गुनहगार हो ज़्यादा माना जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाठ से रजनी के पति के बारे में क्या पता चलता है? तो उत्तर होगा कि पाठ से रजनी के पति के बारे में ये पता चलता है कि वह अपने काम से काम रखने वाला व्यक्ति है। अब रजनी का जो पति है रवि, वो फालतू के पचड़ों में नहीं पड़ना चाहता। वो रजनी को भी यही समझाता है कि हमें क्या लेना देना, समाज में अगर किसी दूसरे के साथ गलत हो रहा है तो हम आवाज़ क्यों उठाएं, हमें अपना काम करना चाहिए। तो इसी वजह से रवि की जो सोच है वो यही है कि हमें अन्याय को देखकर आंखें बंद करनी चाहिए, क्योंकि वो हमारे साथ नहीं हो रहा, और अगर हम ऐसे ही फालतू के लफड़ों में पड़ते रहेंगे तो फिर हम अपनी ज़िंदगी को कब जिएंगे। तो इसी वजह से जो रजनी का पति है वो अपने काम से काम रखने वाला व्यक्ति है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम जैसे लोगों के कारण ही तो इस देश में कुछ नहीं होता और हो भी नहीं सकता। वाक्य से रजनी क्या बताना चाहती है? तो रजनी ने ये वाक्य अपने पति के लिए कहा था और उत्तर होगा कि किसी दूसरे पर होते अन्याय को देखते हुए भी अनदेखा करने वाला व्यक्ति कभी देश के लिए कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि जिसकी सोच ही यही हो कि हमें क्या लेना देना, अगर किसी के साथ अन्याय हो रहा है तो होने दो, जब कोई हमारे लिए बोलेगा, हमारे साथ अन्याय करेगा तो हम तभी आवाज़ उठाएंगे। तो इसी वजह से जो व्यक्ति ऐसी मानसिकता रखते हैं तो वो देश का कभी भी विकास नहीं कर सकते, क्योंकि ये देश जो है केवल और केवल हमारे से मिलकर नहीं बना, हमारे जैसे असंख्य लोगों के साथ मिलकर बना है। और जब हम उन लोगों के प्रति ही कुछ बात नहीं बोल सकते, उनका बचाव नहीं कर सकते, उनको अन्याय से हम रक्षा नहीं कर सकते, तो हम देश का भला क्या भला करेंगे। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संपादक से रजनी किस विषय में बात करती है? तो उत्तर होगा कि संपादक से रजनी ट्यूशन के विषय में बात करती है। वो संपादक को कहती है कि जो ट्यूशन का रैकेट है वो हमारे समाज में चल रहा है और वो उसकी मदद से अपनी बात को जन जन तक पहुंचाना चाहती है। तो इसी वजह से संपादक से रजनी जो है इसी विषय पर बात करती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अखबार किसी बात को व्यापक कैसे बना देता है? तो उत्तर होगा कि जब अखबार किसी बात को उठाता है तो उसका प्रचार प्रसार पूरे समाज में हो जाता है, क्योंकि अखबार एक ऐसी चीज़ है जो सुबह सुबह हर घर के आंगन में पहुंचती है और लोग अखबार पढ़ते हैं। तो अखबार के माध्यम से हम अपनी बात को घर घर तक पहुंचा सकते हैं, लोगों को तक पहुंचा सकते हैं और लोगों को उसके प्रति जो है हम जागरूक बना सकते हैं। और यही रजनी चाहती थी और इसी वजह से उसने अखबार के संपादक से बात भी की थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि क्या संपादक रजनी की सहायता करने को मान जाता है? तो उत्तर होगा कि हाँ, संपादक जो है रजनी की सहायता करने को मान जाता है और वो रजनी से कहता है कि ठीक है, वो उसके साथ है और वो अपने अखबार में उसका लेख छापेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजनी ने किसे इशू उठाने के लिए कहा था? तो उत्तर होगा कि रजनी ने संपादक को मुद्दा उठाने के लिए कहा था। उसने कहा था कि आप अपने अखबार के माध्यम से इस मुद्दे को उठाइए, अगर आप चाहेंगे तो मेरी ये बात बहुत सारे लोगों तक पहुंचेगी और मैं इस बात को लेकर ऊपर तक जाना चाहती हूँ, ऊपर अधिकारियों तक जाना चाहती हूँ और इसी वजह से अखबार की वजह से, अखबार के संपादक की वजह से रजनी का जो छोटा सा ये आंदोलन था वो एक बहुत बड़े आंदोलन में तब्दील हो गया और आखिरकार सरकार को उसकी बात माननी पड़ी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाठ किस विधा से संबंधित है? तो उत्तर होगा कि ये पाठ पटकथा विधा से संबंधित है, यानी कि ये पाठ एक धारावाहिक की तरह लिखा गया। जिस तरीके से एक नाटक कथाएं होती है तो उसके उसी की तरह ये पटकथा पर ये जो विधा है उससे आधारित ये हमारा पाठ है। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाले हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.